हाजी दोस्तों क्या हाल है दोस्तों I hope you are all doing really really well Good evening and welcome to today's video आज 25th को बहुत सारे बच्चों का first attempt था जहां पर उन्होंने कुछ बच्चों ने जाके SPOM का paper लिखा मेरी बच्चों से बात हुई जिन्होंने सेट A लिखा, सेट B के बच्चों से मैंने बात नहीं करी आप लोगों को सेट B क्ले आपको ये वीडियो help नहीं कर पाएगा पर सेट A क्ले में जरूर आपकी कुछ help कर सकता हूं मैं आपको कुछ मैने actually बात करी टेली ग्राम पर बहुत सारे बच्चों के input आये पर मैंने बात करी दो बच्चों से एक जिसने पूरा-पूरा बिना पढ़े तुक्का मार के जाके बेपर लिखके आया और एक बच्चा जो पूरा पढ़के गया था धंग से पूरे 75 आर्स की क्लास करी पिछले 10 दिन की महनत करी और उसके बाद उसने जाके बेपर लिखा जो जिसने 10 दिन पढ़ा ही करी थी उसको आए 76 मार्क्स आउड अफ टोटल 100 और जिसने तुक्का मार के गया था वो भी विचारा 48 आ गया पर प्रॉब्लम यह हुई वही होता है कि हम महनत करते तो नसीब हमारा साथ देता है महनत नहीं हुई थी इसलिए नसीब ने भी 2 मार्क्स का साथ नहीं दिया पर ठीक है उसको यह रियलाइज हो गया कि पेपर जो है ना मैं आपको बहुत सारी चीज़े बताऊंगा ध्यान से सुनना पर मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ और मेरे साथ मेरे लाइब बच्चे जुड़े हूए है तो वो अग्री करेंगे जो मैं बोल रहा हूँ क्योंकि उनके साथ सामने अमने लाइब अभी पिछले 20 मिनट में बात किये उनसे मैं जो बताऊंगा ना यह बहुत कम सैंपल साइज का you know conclusion है तो इस वे से बहुत सारी चीज है मेरी conclusion सही या गलत हो भी सकती है पर आपको एक perspective मिल जाएगा something is better than nothing वाला हिसाब है और जो भी conclusion लिखे हैं वो आपके favor में ही काम करने वाले जैसे कि क्या सब सबसे पहला weightage जो institute ने दे रखा है वो weightage की institute ने अच्छी खासी wind बजा दी जैसे कि इन्हों ने winding up और वो miscellaneous chapter और adjudication उसका weightage दे रखा है 35 से 40% यानि कि लगभग लगभग वो आपको ऐसा बताना चाह रहे हैं कि करीबन आपको 15 से 20 marks वाह पे देखने के लिए मिल सकता है पर उसमें से आपका weightage winding up का आया था art marks एक जना कहते है और वो ही जना कहते है कि बाकी miscellaneous से कोई questions ही नहीं आए पर दूसरी तरफ एक इनसान कहते है कि miscellaneous से भी questions आये थे winding up से थोड़े बहुत आये थे और वो उसका weightage अच्छा खास है तो weightage का ना कोई भरोसा है ही नहीं क्योंकि सर तुम ये समझ करके चलो कि एक लाख questions या फिर तुम ऐसा समझ कर चलो logically पाँच हजार questions का एक pool बन रखा है तुम्हारा जब तुम paper लिखोगे ना तो आपका system automatically उसमें से आपके लिए 50 एक questions generate करने वाला है मतलब से fake person questions उठने वाले तो कोई भी random questions उठेंगे कोई भी random case studies उठेगा आपका बहुत जादा दिमाग आप लगा नहीं सकते तो sir मेरे को बच्चों से ये बात करके समझ आए कि आपका कही ना कहीं preparation के साथ साथ लग भी matter करता है कि मालो अगर आपने decide किया SEBI regulation छोड़के जाऊंगा तो SEBI regulation से कितना वेटे जाएगा वो आपका luck decide करेगा आज नहीं तो कल पास हो जाओगे वाला हिसाब है उसमें इनों ने ये समझ में आया बात करके कि 80 coverage percent coverage is good enough अगर आपका नसीब साथ देगा तो आप 80 percent coverage में भी 80 marks ले आओगे क्योंकि एक बात बताओ जो बंदा बिना पड़े गया था उसने तो पूरा तुक्का मारा उसको 15 से वो कहते है 15 marks का उसको या 15 questions उसको आते थे आपकी सब उसने तुक्का मारा पर इस बच्चे ने जिसको 75 आया उसने कहा सर फेमा का तगड़ा application based question था बहुत सारे application based questions भी आ रहे again depending on the sample that you get in your paper so application based question में जिससे की managerial remuneration का पूरा net profit का calculation देते आपके फेमा में इनोंने पूरा अनलग-अलग लोगों का status समझा है, सब कुछ समझा है और उस पर तगड़ा question पूचा तो बहुत सारे application based questions भी आ रहे हैं पर at the same time बहुत straightforward questions भी आ रहे हैं सर पूरा questions का pattern था case study case studies बहुत lengthy थे individual MCQs के questions छोटे-छोटे थे और मज़े की बात ये पूरा case study बगएर पढ़े भी आप MCQs smartly solve कर सकते हो आपका time बहुत बचेगा अब सर एक बच्चे ने का कि उसका paper जो तुक्रा मार के आ रहा है उसका एक घंटे में खतम हो गया पर जिसने ढंग से paper लिखा उसने का दो घंटे में paper एड़दम आराम से खतम हो जाएगा पर problem यह आप उटके आ नहीं सकते आपको paper extremely last के 5 minute में ही submit करना पड़ेगा तो आपको वहीं पर चुपचा बैठे रहना पड़ेगा और आप phone वोन कुछ लेके of course नहीं जा सकते फोन चोड़ो वो कह रहा था कि उसका bottle बाहर रखने के लिए कह दिया पानी का क्योंकि transparent bottle नहीं लेका था पांच मिनिट तक मेरी checking हुई पहले machine से चेक किया फिर उसके बाद हातों से चेक किया कि इनका नया नया है ना इसलिए तरह खुश हो रहे है तो ठीक है भई या तुम लोगों के साथ भी ऐसे experience हो सकते है depends from city to city, place to place and the kind of people that you meet result आपका तुरंट submit करने के बाद instantly आ रहे है पर आप उसमें क्या सही क्या गलत वो नहीं चेक कर सकते एक दिन बाद शायद आपका result आपके portal में upload होगा वहाँ पे शायद आपको देखने मिल सकता है वो अभी तक नहीं देखा है वो कल पता चलेगा सर आज पता चला कि lower turn out था मतलब 10-10 लोग जैसे एक student ने का बारा लोग register कर रहे दे उसमें से सिर्फ तीन लोग आए वाकि नौ लोग आए नहीं वो तीन लोग भी ऐसे थे पापा ने बुला तु पैसा भर रहे जा पेपर लिख के आज़ाओ ठीक है और उसके बाद सर लास्ट में penalties के questions नहीं आए पर सेभी के penalties आ रहे है सेभी से penalties आ रहे है वो तो penalties के important भी है हम class में वैसे cover भी करेंगे time limits पर question आ रहे है सर या आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा कुछ time limits जैसे कि कितने दिन पहले notice आना चाहिए क्या होना चाहिए यह सब पर questions आ रहे है मतलब time limits पर questions आ रहे है और सर MCQs बच्चे MCQs कितना practice करके जाए तो राजा देखो honestly बताओ honestly दिल से MCQs practice करना आपकी help नहीं करेगा क्योंकि जो आप MCQs करके जाने वाले हो वो वैसे भी नहीं आने वाला और बहुत जादा tricky questions भी नहीं आ रहे है ऐसा नहीं कि direct tax है जितने जादा किया उतना दिमाग खुला नहीं MCQs practice करने से जादा focus आप concepts पर करो क्योंकि concepts clear होंगे न तो paper निकाल लोगे तो यह discussion के बाद आज मेरे को एक चीज समझ आ गई रजा कि अगर आपको आपका paper 6 यानि कि IBS से कोई लेना देना नहीं और अगर आप बहुत smart हूं मतलब आप थोड़ा सा अगर एक होता है ना average य सब मिला करके आप एक बहुत safe provision 70 गंटे का बना के चलो कुछ आ गया इसमें आपके classes आगी इसमें आइसे ही module का आगया इसमें आपका खुद का पढ़ही हो गया और इसमें टेस्ट आगया 70 से 75 गंटे अगर आपका paper 6 से भी कोई लेना देना नहीं है और आप बहुत smart भी हो तो आप चुप चाप जाओ दो तीन दो दिन revision वीडियो देखो 12 गंटे में उपर उपर से revision वीडियो देखो जाके तुक्का मारो 2-3 तुक्के में आप पास हो जाओगे अगर आपको इसमें टाइम पास करना है चीक है पर मेरे हिसाब से अभी मेरे लिए यह satisfactory answer आया है कि SPOM में पूरा-पूरा आपके लिए 70 गंटा और अगर आपका attempt 1-8 साल-2 साल बाद है तो आप मान के चलो maximum आपसे 100 गंटा मांगेगा और यह मैं set A की बात कर रहा हूँ यह हम conclusively बोल सकते हैं और यह 100 गंटे में आप एक बर में जरूर पास हो जाओगे with good scores चीक है यह आप कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि हर paper change होता है transparent bottle नहीं ले जाने दिया वो मेरे बड़ा interesting था उसको बहुत level पे check किया सर जो 75 गंटे पड़के गया था उसने बोला उसके रूम में 10 में से एक जन आए थे दूसरा जना कहते है 12 में से तीन लोग आए थे और test level जो है उसने कहा कि low था कि बहुत कम level पे test कर रहे थे पर जिसने नहीं पड़ा था उसको थोड़ा tricky लगा कहीं कहीं पे ठीक है उसके for today आपको एक information point of view से बता देता हूं कि अगर यहां तक पहुंचे आधे से जाधा लोग तो यहां तक पहुंचते भी नहीं है पर अगर आप लोग SPOM को ले करके परिशान हो तो आप समझ करके चलो कि मेरे 35 आर्स के कोर्स है इसने तो 75 गंटे के गरे थे पर उससे मेरी बात होई रही थे 35 आर्स का कोर्स आपके लिए एकदम आईडल है आपको एक बर में समझ भी आ जाएगा उसके साथ साथ आप रवाइस करो कि तब भी हो जाएगा निकल 30 नहीं 35 से 37 मान के चलो उतना आपके लिए काफी है और उसमें आपका paper 6 भी must sorted हो जाएगा और paper भी आप ए कोई रही है तो नीचे आप comment box पर पूछ सकते और मैं मिलूंगा आप से अगले वीडियो में अंटल दिन प्लीज टेक केर स्टडी वेल इस यह और सी अबडी शुवाम सिंगल साइनिंग ओव बाई